नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। बिहार में सियासी घमासान मचा हुआ है। ऐसा लग रहा है कि सियासी गलियारों में नेता आपस में मेल जोल बढ़ाकर एक नए समीकरण की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि नीतीश कुमार का ये दाव उल्टा पड़ने वाला है और जिस तरीके से जातीय जनगणना को लेकर फर्जी आंकड़े और आंशिक आंकड़े जारी किए गए हैं, उसमें नीतीश कुमार फंसने वाले हैं। यह मामला सुप्रीम कोर्ट में भी चल रहा है और सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि 6 अक्टूबर को अगली सुनवाई होगी और उस सुनवाई में यह सामान्यतः सिर्फ आंकड़े जारी करने को लेकर चर्चा नहीं होगी, बल्कि चर्चा इस बात की होगी कि नीतीश कुमार ने जो आंकड़े जारी किए हैं, क्या वो सटीक आंकड़ा है? क्या बिहार सरकार ये बताएगी कि सर्वे का तरीका क्या था और जो आंकड़ा आपने जारी किया उसमें छुपाया क्या, आपने किन किन मामलों को छिपा लिया है? ऐसे तो पहला आरोप इसी बात का लग रहा है कि नीतीश कुमार ने जो सेंसस करवाया था, आंकड़े निकाले हैं, उसमें दो तरह के सेंसस हुए थे। एक जातीय आधार पर, धर्म के आधार पर जनगणना करवाना और दूसरा जातीय आधार पर, धर्म के आधार पर उनके इकोनॉमिक स्टेटस को बताना। लेकिन नीतीश कुमार ने जातीय आंकड़े तो जारी कर दिए और दूसरी तरफ जो इकोनॉमिक स्टेटस था, आर्थिक तौर पर कौन कितना मजबूत है, सामाजिक तौर पर किसकी क्या स्थिति है, ये आंकड़ा नीतीश कुमार जारी नहीं किए हैं। और सवाल यही उठता है कि अगर ये आंकड़ा भी जारी करवाना है, सुप्रीम कोर्ट ने यह कह दिया, तो उसके बाद नीतीश कुमार बुरी तरीके से फंस जाएंगे, लालू यादव की फजीहत हो जाएगी। और जिन लोगों के लिए, यानी कि अपने जिन जातियों के वोट आधार को अपने साथ रखने के लिए नीतीश और लालू ने मिलकर ये चाल चली है हिंदुओं को बांटने की, वो इनके ऊपर भारी पड़ने वाला है, क्योंकि इकोनॉमिक स्टेटस का डाटा आते ही जो जनरल कैटेगरी बताया जा रहा है कि 15.52% है, लगभग 16% जनरल कैटेगरी के लोग हैं। इसमें सवर्ण की बात नहीं है, जनरल कैटेगरी अनारक्षित वर्ग जिनको सरकारी नौकरियों में आरक्षण नहीं मिलता है, उस वर्ग की संख्या बढ़ जाएगी। ये 4 नहीं रहेंगे बल्कि 6 हो जाएंगे कम से कम। और उसमें एक वर्ग, एक जाति जो शामिल होने वाला है वो है यादव, और दूसरी जाति जो शामिल होने वाला है वो है कुर्मी, क्योंकि दोनों के सामाजिक और आर्थिक कंडीशन 1931 के बाद से काफी बढ़ गए हैं। सिर्फ जनसंख्या नहीं बढ़ी है, जो कहा जा रहा है कि ओबीसी यानी कि पिछड़ा वर्ग की बात करें, जिसमें से ईबीसी और ओबीसी दोनों मिलाकर 63% हो गई है, जो 1931 के जो जनगणना हुए थे और उसके आधार पर जो अनुमान लगाए जा रहे थे उसमें तिरपन परसेंट था, यानी 10 परसेंट की बढ़ोतरी हुई। लेकिन आर्थिक स्थिति किन वर्गों के, किन जातियों की कैसी रही है, ये कौन बताएगा? क्योंकि रोहिणी कमीशन की रिपोर्ट में तो ये कहा गया था कि रिजर्वेशन जो दिया जा रहा है वो रिजर्वेशन सही तरीके से नहीं दिया जा रहा है। ओबीसी के अंदर कम से कम 90 परसेंट के करीब रिजर्वेशन का फायदा 10 जातियां ले रही है। 90 परसेंट रिजर्व सीटें जो होती है उसमें 10 जातियों का ही कैंडिडेट सेलेक्ट होता है। और बिहार में अगर देखा जाए तो ओबीसी और ईबीसी की जो बात की जा रही है, 27 परसेंट ओबीसी और टोटल अगर देखा जाए तो टोटल पॉपुलेशन में 14 परसेंट से ज्यादा यादव और लगभग 3 परसेंट कुर्मी हैं। लेकिन 3 परसेंट कुर्मी 60-70 परसेंट गवर्नमेंट सीटों के जो ओबीसी के लिए आरक्षण होते हैं उसमें उनका उनकी भूमिका होती है, वो सिलेक्ट होते हैं। यादवों की भी ऐसी ही बात है। लेकिन दूसरी जातियां जो है ओबीसी की, जो इसमें ईबीसी वर्ग के लोग आते हैं, इसमें कई ऐसी जातियां तो है वो है जिसके एक भी कैंडिडेट ही नहीं होते हैं। रोहिणी कमीशन की रिपोर्ट भी ये बताती है और इसलिए ये चर्चा भी चल रही है कि कोटा विद इन कोटा होना चाहिए, यानी कि जो ओबीसी को साढ़े सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन होगा उसमें कोटा हो, कोटे में कोटा किया जाना चाहिए। और अगर कोईरी, कुर्मी, कुशवाहा या फिर यादव के सोशल स्टेटस, इकोनॉमिक स्टेटस बढ़ गए हैं तो इनको या तो जनरल कैटेगरी में लाओ या फिर उस ओबीसी के रिजर्व कोटे में से इनके लिए एक निर्धारित करो। और इतनी जो जातियां हैं दूसरी जिनका 2 परसेंट, तीन परसेंट, ढाई परसेंट, डेढ़ परसेंट ये हिस्सेदारी है, उनके लिए ज्यादा सीटें छोड़ो। और इसीलिए चर्चा इस बात की है कि इकोनॉमिक स्टेटस के बारे में नीतीश कुमार नहीं बता रहे हैं। खैर ये तो बात की बात है, लेकिन जो फर्जीवाड़ा दिखाया गया, ये हवा क्रिएट किया गया है बिहार के अंदर कि जब ईबीसी ओबीसी यानी कि पिछड़ा वर्ग की पॉपुलेशन तिरसठ परसेंट है, एससी की पॉपुलेशन उन्नीस परसेंट है, जनरल 15.5 परसेंट है, तो ऐसे में अब राजनीतिक फायदा उठाने के लिए किसका कैसे इस्तेमाल किया जाएगा। हवा तो यही है कि जब तिरसठ परसेंट ओबीसी के लोग हैं तो ओबीसी की पार्टियां यानी कि जनता दल यूनाइटेड और दूसरे राष्ट्रीय जनता दल, ये दोनों जो ओबीसी की पार्टी होने का दावा करती है, इन लोगों का ही सत्ता पे कब्जा बिहार में होना चाहिए, लोकसभा में इनकी मैक्सिमम सीटें होनी चाहिए। और यही दाव था क्योंकि पिछले दो लोकसभा चुनावों में, चाहे 2014 का हो या 2019 का, या फिर विधानसभा चुनाव 15 का हो या 20 का, हर चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के वोट बैंक यानी कि आधार धीरे धीरे इंक्रीज हुआ है। 2019 के लोकसभा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी ने सबसे ज्यादा लोकसभा की सीटें जीती थी, 17, और उसमें भी तब जबकि नीतीश कुमार उनके साथ गठबंधन में थे तो 16 सीटें जीत पाए। लेकिन उससे पहले क्या हुआ, जब 2014 का लोकसभा चुनाव हुआ था, नीतीश कुमार को केवल 2 सीटों पर जीत मिली थी। ऐसे अचानक से क्या हो गया? भारतीय जनता पार्टी का सहयोग ही ये आधार था। लेकिन अब ये हवा क्रिएट किया जा रहा है कि लालू नीतीश साथ हैं, ओबीसी ईबीसी के 63% जनसंख्या है और दलितों को यानी कि एससी की जनसंख्या अगर बिहार में 19% से ज्यादा है तो भारतीय जनता पार्टी कैसे यहां पर सीटें जीत सकती है। यही आंकड़े बताने के लिए, बताने की कोशिश करने के लिए और पार्टियों को जोड़ने के लिए नीतीश कुमार बैठक कर रहे हैं। नौ नौ पार्टियों की बैठक जो सब जातीय जनगणना को सपोर्ट करने वाली है। नीतीश कुमार ने कैबिनेट की बैठक भी की और उसमें भी हंगामा हुआ कि आपने जो आंकड़े जारी किए हैं उस आंकड़ों से खेल बिगड़ सकता है जनता दल यूनाइटेड का भी, और राजद जो मुस्लिम 17% और यादव 14% की बात कर रहा है, इसके भी वो परिणाम नहीं आने वाले हैं जो उम्मीद की जा रही है। इसीलिए एक और आंकड़ा छुपाया गया और वो आंकड़े थे कि कंस्टिट्यूएंसी वाइज या फिर जिलावार, जिला स्तर के जो पॉपुलेशन इंडेक्स है उसके अनुसार इन्होंने नहीं बताया है कि किस जिले में कितनी पॉपुलेशन किस जातियों की है, या लोकसभा क्षेत्रों के हिसाब से, विधानसभा क्षेत्रों के हिसाब से आपने नहीं बताया है। ये बिहार में ओवरऑल जनसंख्या के आंकड़े जारी किए, लेकिन अगर देखा जाए हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स को, चुनाव के तरीकों को, तो उसमें भी यहां पर प्रोपोर्शनल सिस्टम नहीं है, यानी कि ऐसा नहीं होता है कि जिसको जितने परसेंट वोट मिले उतने परसेंट सीटें होगी। ये प्रोपोर्शनल सिस्टम नहीं है। यहां चुनाव का तरीका क्या है? First past the post system, यानी जिस उम्मीदवार को सबसे ज्यादा वोट मिला वो जीत जाएगा। ऐसा नहीं होता है कि भारतीय जनता पार्टी को अगर 50% वोट मिले हैं तो 50% सीटें ही मिलेगी। ऐसा भी होता है कि किसी पार्टी को 40% से प्लस वोट मिले, लेकिन सीट अगर देखा जाए तो उसको 20% मिले हैं, क्योंकि वोट परसेंटेज सिर्फ तय नहीं करता है कि किन सीटों पर किसकी जीत होगी। इसके पीछे एक कारण है पॉपुलेशन का कंसंट्रेशन। अगर 14% यादव हैं, लेकिन 14% यादव अगर उसमें से 10% 4-5 लोकसभा कंस्टिट्यूएंसी के अंदर कंसंट्रेटेड हैं। अगर मधेपुरा में पूरे बिहार के यादवों का आठ परसेंट, सात परसेंट, पांच परसेंट हो, तो वैसी स्थिति में मधेपुरा में तो लालू यादव की जीत हो सकती है। लेकिन जहां जहां जिन लोकसभा सीटों पर दो परसेंट, डेढ़ परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट है, वहां पर कैसे आप राजनीतिक तौर पर चुनाव में जीत दर्ज करेंगे? यह कहा जाता है पॉपुलेशन का कंसंट्रेशन, कि कितने विधानसभा क्षेत्रों में यह सीमित है। अगर ब्राह्मणों की, भूमिहारों की, राजपूतों की या फिर दलित वर्ग में मुसहर के, दुसाध की, जिनकी भी जनसंख्या जहां जहां है वहां वहां कितने परसेंट हैं। और अगर जीतन राम मांझी मगध की राजनीति कर रहे हैं तो वो इसलिए कि जो तीन परसेंट से ज्यादा मुसहर की आबादी बताई गई है उसमें मगध के क्षेत्रों में कम से कम पंद्रह से बीस लोक विधानसभा सीटों पर मुसहर जाति के इतने वोटर हैं कि वो चुनाव के परिणाम को प्रभावित कर सकते हैं। अगर देखा जाए तो नालंदा डिस्ट्रिक्ट को कहा जाता है कुर्मी डोमिनेटेड है। अगर तीन परसेंट कुर्मी वोट हैं और नालंदा है जो कुर्मी डोमिनेटेड एरिया है, तो क्या नालंदा के बगल में जहानाबाद हो या पटना हो या फिर उधर से नवादा हो, वहां पर भी कुर्मी हैं लेकिन डोमिनेशन नहीं है, और वहां पर जो एक परसेंट, डेढ़ परसेंट, दो परसेंट है उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। यही कारण है कि first past the post system में कंसंट्रेशन देखा जाता है। अगर चार पांच डिस्ट्रिक्ट में भूमिहार जनसंख्या ज्यादा है तो वहां पर जीत के परसेंटेज उस पार्टी का ज्यादा होता है जो कि भूमिहारों को अपने साथ रख लेता है। यही कारण है कि इन लोगों ने जो पॉपुलेशन कंसंट्रेशन को लेकर डाटा होना चाहिए, यानी कि डिस्ट्रिक्ट वाइज, कंस्टिट्यूएंसी वाइज, वो जारी नहीं किया, जारी कर दिया तिरसठ परसेंट ओबीसी, उन्नीस परसेंट दलित, लेकिन हर जगह कितने हैं और कौन प्रभावित कर सकता है यह पता नहीं चलेगा। चालीस लोकसभा सीटों में से अगर भारतीय जनता पार्टी या जनता दल यूनाइटेड के गठबंधन को उनचालीस लोकसभा सीटों पर जीत मिलती है, राजद को एक भी सीट नहीं मिलती है, तो इसका कारण क्या हो सकता है? क्या दो हज़ार उन्नीस में चौदह परसेंट से ज्यादा आबादी यादवों की नहीं थी, सत्रह परसेंट मुसलमान नहीं थे, दो हज़ार उन्नीस में भी थे, लेकिन एमवाई समीकरण अगर लालू यादव का है तो ये सत्रह और चौदह इकतीस परसेंट वोट रख के भी लालू यादव को एक भी सीट पर जीत क्यों नहीं मिली? कम से कम तो इकतीस परसेंट सीट यानी कि दस बारह सीटें तो लालू यादव की पार्टी को मिलनी चाहिए थी, लेकिन एक भी नहीं मिली। कांग्रेस को एक सीटें कैसे मिल गई, जबकि कांग्रेस का वोट आधार तो अभी किसी भी जाति विशेष में बिहार में बेहतर नहीं है, लेकिन फिर भी एक सीट मिली। और उनचालीस सीटें अगर जनता दल यूनाइटेड और भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन को मिले तो क्या सारी की सारी जातियों का वोट इन्हीं को मिल गया था? ये जातीय आधार नहीं है, ये कंसंट्रेशन है। First past the post system में यही देखा जाता है कि किस उम्मीदवार को सबसे ज्यादा वोट मिले। अगर जहानाबाद में जनता दल यूनाइटेड के सांसद को 2000-3000 वोट ज्यादा मिल गए, वो जीत गए, तो ये बड़े आश्चर्य की बात है, क्योंकि 2-3 हजार वोट से एक पार्लियामेंट कंस्टिट्यूएंसी में जीत दर्ज हो रही है। यही बात है कि आप कैसे इस सोशल इंजीनियरिंग को समझते हैं और सोशल इंजीनियरिंग का इस्तेमाल करते हैं। इसीलिए जो नीतीश कुमार ने आंशिक आंकड़े जारी किए हैं और जिसमें उसका डिसेंट्रलाइजेशन नहीं किया गया है, वो भी सुप्रीम कोर्ट में चर्चा में खुलेगी कि आपने जब डिस्ट्रिक्ट वाइज पॉपुलेशन सेंसस किया, कास्ट सेंसस किया, रिलीजियस सेंसस किया, तो डिस्ट्रिक्ट वाइज जारी क्यों नहीं किया? आपने जब इकोनॉमिक स्टेटस भी उनका देखा है तो आपने वो आंकड़े क्यों नहीं जारी किया? डर आपको यही है कि इन लोगों के बीच अब ये मांग उठेगी कि कोटा विद इन कोटा हो जाए। डर इस बात का है कि आपको पता चल जाएगा कि बेगूसराय में इसकी भूमिका है, बाढ़ में इसकी भूमिका है, मधेपुरा मधुबनी में इस जाति की भूमिका है, और सासाराम से लेकर अगर देखा जाए तो भोजपुर के रीजन में दूसरे जाति की भूमिका है। अगर ये हो जाएगा तो सारी पार्टियां फिर उन उन क्षेत्रों में सिर्फ उन्हीं जातियों के लिए काम करना शुरू कर देगी। ये एक बड़ा घटिया राजनीति है जो कि धीरे धीरे मंडल कमीशन की रिपोर्ट के बाद दब गया था। लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया था कि रिजर्वेशन जरूरी है, ये तर्क अवधारणाएं दी गई थी, आपसी सामंजस्य बढ़ने लगे थे। इन जातीय राजनीति करने वाले पार्टियों ने फिर से वही एक दंगा फसाद हंगामा वाली राजनीति शुरू कर दी है, लेकिन दाल नहीं गलेगा। अगर देखा जाए तो ईबीसी की बात करते हैं, 36% है, तो क्या नीतीश कुमार या लालू यादव की पार्टी में कोई ऐसे बड़े नेता दिखेंगे जो कि ईबीसी की जातियों में, यानी चंद्रवंशी हो, बेलदार हो, या फिर नीचे के ओबीसी की दूसरी जातियों से हो, या फिर ओबीसी की ही जातियों की बात करें तो क्या लालू और नीतीश के पार्टी में ये नेता ज्यादातर आपको दिखते हैं? अगर ऊपर की तरफ देखने की बात करेंगे, लालू यादव कहेंगे कि नीचे के कैंडिडेट को मत देखो, हमें देखो, लालू यादव को देखो, तेजस्वी यादव को देखो, या नीतीश कुमार अपने आप को कहेंगे हमारी पार्टी को देखो, तुम्हारा नेता कौन है, चेहरा कौन है, सीएम और पीएम का कैंडिडेट कौन है, तो उसमें भी भारतीय जनता पार्टी इन लोगों के ऊपर दिखाई पड़ेगी, क्योंकि चेहरा तो पीएम मोदी का है, वो भी ओबीसी वर्ग से आते हैं, कोई जनरल कैटेगरी से नहीं है, सवर्ण नहीं है। इसीलिए ना इधर के और न उधर के, किसी भी स्तर पर अगर देखा जाए तो नीतीश लालू का ये दाव सही नहीं बैठ रहा है। और जातीय जनगणना पर अभी जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चलेगी, उसके बाद जो फजीहत बिहार सरकार की नीतीश कुमार की होने वाली है, वो तो 6 अक्टूबर के बाद पता चलेगा, क्योंकि एक एक आंकड़ों पर चर्चा होगी, क्या जारी हुआ, क्या जारी नहीं हुआ और क्या जारी होना चाहिए। इसलिए नीतीश कुमार इन आंकड़ों से खुश नहीं हैं, परेशान हैं। रात भर बैठकों का दौर चल रहा है जदयू के अंदर भी। कैबिनेट की बैठक में लोग चर्चाएं कर रहे हैं, खुसफुस चर्चाएं हो रही है कि नीतीश कुमार ने ये क्या कर दिया। और दूसरी तरफ जो महागठबंधन है उसमें भी हिस्सेदारी को लेकर चर्चा हो रही है। लालू यादव ज्यादा एग्रेसिव हो गए हैं नीतीश कुमार को लेकर कि पहले ही हमने तिहत्तर चौहत्तर सीट लाकर भी तैंतालीस सीट वाले को सीएम का पद दे दिया है, अब आगे कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। लोकसभा चुनाव है, उसमें एक भी सीट अगर नहीं है लालू यादव की पार्टी की, फिर भी वो कहेंगे कि कम से कम 50%, कम से कम 50%, 20 सीट से कम पर हम कंप्रोमाइज नहीं करने वाले हैं। आप अपने जो 16 सांसद हैं उनको टिकट देने की व्यवस्था कीजिए। और ये समस्या आने वाली है। मतलब नीतीश कुमार ने जो दांव खेला है पूरी तरह से उल्टा पड़ गया है। सुप्रीम कोर्ट से लेकर बिहार तक में, कैबिनेट से लेकर पार्टियों में एक ऐसा संग्राम छिड़ गया है कि अब नीतीश कुमार छटपटा रहे हैं कि मैंने जो किया उसका परिणाम मेरे खिलाफ ही आने वाला है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लाते रहें। धन्यवाद।